ये है MacBook Air M1 जो कि मेरी लाइफ का सबसे बढ़िया इन्वेस्टमेंट रहा है। लगभग एक साल से इस लैपटॉप को मैं यूज कर रहा हूं एंड बिलीव मी गाइस, आज तक इस लैपटॉप ने मुझे किसी भी मामले में बिल्कुल भी निराश नहीं करा है, चाहे वो एडिटिंग हो, कोडिंग हो या फिर बैटरी परफॉर्मेंस हो, हर एक मामले में MacBook Air M1 तगड़ा निकल कर आता है। बट प्रॉब्लम ये है दोस्तों कि अब यहाँ पर मैं थोड़ा रफली यूज करने लगा हूँ, जिस वजह से इसके ऊपर अब स्क्रैचेस और डेंट्स आना शुरू हो चुके हैं। और ऐसे में इस लैपटॉप ने मेरे लिए बहुत कुछ किया है, तो मेरा भी अब कर्तव्य बनता है कि मैं भी इसका थोड़ा सा केयर करूं। इस वजह से मैंने थोड़ी सी रिसर्च करी और अमेजॉन पर मिला मुझे ये केस, जिसे मैंने ऑर्डर कर लिया। तो आज इस वीडियो में हम इसे अनबॉक्स करेंगे, देखेंगे कैसी फिटिंग वगैरह आती है, क्वालिटी कैसी है केस की, और क्या ये केस मेरे मैकबुक को प्रोटेक्ट कर पाएगा, और क्या आपको भी अपने मैकबुक के लिए ये वाला केस बाय करना चाहिए या फिर नहीं। तो ये है Amazon का पैकेज और एक ही दिन में डिलीवर हो चुका है। 1200 रुपए इसकी कीमत है और अगर आप लकी हुए तो आपको और भी डिस्काउंट मिल सकता है। फटाफट से ओपन करते हैं। तो गाइज ये है फ्रंट कवर जिसकी वजह से मैंने इसे बाय किया था एंड लिटरली दिखने में काफ़ी बढ़िया और काफ़ी प्रीमियम लग रहा है। बेसिकली यहाँ पर अगर आप देखो तो आपको ये लेदर फिनिश देखने मिल जा रही है। और एक रीज़न है जिस वजह से मैंने इसको चूज़ करा है। रीज़न ये था कि जो मैकबुक है ये पूरी तरीके से मेटल डिज़ाइन के साथ आता है और इस वजह से ठंडी में यार बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है। ठंडी में मैकबुक यूज़ करना एक बहुत ही अलग लेवल का टास्क होता है। तो कवर अगर आपके पास रहेगा, केस अगर रहेगा, तो ये काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट हो जाने वाला है। ओके, तो ये कोई पेड प्रमोशन वगैरह नहीं है, बट येस ओवरऑल जो फर्स्ट इंप्रेशन में क्वालिटी वगैरह है वो अच्छी लग रही है। यहाँ पर ये जो नीचे का पैड है इसकी क्वालिटी ओके ओके सी है, फिनिशिंग वगैरह भी यहाँ पर ठीक ठाक सी है। फिट करके देखते हैं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर हम इस बेस को फिट कर लेते हैं। तो यहाँ पर इसको कुछ इस तरीके से रखना है और साइड में आप जैसे कि देखते हो यहाँ पर मैं कुछ क्लिप्स देखने मिल जाते हैं। जब ये क्लिप्स फिक्स हो जाते हैं तो आपका ये जो पूरा बेस है ये भी यहाँ पर फिक्स हो जाता है। मेक श्योर ये टूटे ना, अगर एक बार टूट गया क्लिप तो आपका जो ये पूरा बेस है वो बार बार निकलता रहेगा। तो ये जो बेस का पार्ट है जैसे कि आप देख सकते हो अब ये पूरी तरीके से यहाँ पर फिक्स हो गया है। यहाँ पर हमें वेंटिलेशन के लिए यहाँ पर जो है जालियाँ वगैरह भी मिल जाती हैं, बट इसके अंदर कोई यहाँ पर ऐसा कुछ है नहीं एयर, लाइक ये जो मैकबुक है एयर, इसके अंदर कोई भी फैन वगैरह नहीं देखने मिलता, बट फिर भी यहाँ पर जो है हीट एक्सचेंज के लिए यहाँ पर जो हमें वेंटिलेशन के लिए यहाँ पर जो है गैप्स दिए गए हैं। ओके, तो बेस काफ़ी अच्छा है, रबर फिनिश के साथ आता है, तो काफ़ी अच्छी बात है। अब बारी है टॉप की, तो या this way, बस मेरा डिस्प्ले ना टूट जाए ना तो 40,000 रुपये का खर्चा आ जाएगा यहाँ पर। ओके, फाइनली थोड़ी सी मेहनत के बाद यहाँ पर जो केस है वो पूरी तरीके से लग चुका है। And believe me guys, first impression में लैपटॉप काफी ज्यादा प्रीमियम लग रहा है। मुझे सबसे पहला यही डाउट था कि यार मैकबुक का लुक बहुत बढ़िया है और मैं ऊपर से अगर कोई केस वगैरह लगा लूंगा तो मेरा लुक खराब हो जाएगा और इस वजह से मैं कोई केस नहीं बाय कर रहा था। बट फाइनली थोड़ी सी हिम्मत करने के बाद इसमें मैंने इन्वेस्ट किया एंड ओवरऑल कहूँ तो मैं यहाँ पर जो लुक है वो और भी ज़्यादा बढ़ गया है। अगेन ये पेड वीडियो नहीं है, जस्ट जो मुझे दिख रहा है मैं वही बता रहा हूँ। तो आप जैसे देख सकते हो कि अब ये जो लैपटॉप है ये थोड़ा सा प्रीमियम लग रहा है। अगेन ये जो चीज़ है ये सब्जेक्टिव है, कुछ लोगों को ये कलर और ये ऐसा लुक पसंद आ सकता है। मुझे पर्सनली अच्छा लग रहा है एंड मैंने भी लगभग जो स्किन कलर, जो गोल्डन कलर कहते हैं, वही कलर में बाय किया था और ये जो है ये भी ऑलमोस्ट सेम कलर है, बट ये लेदर फिनिश के साथ आ रहा है। तो यहाँ पर आपको जो ये लेदर फिनिश मिलती है ये काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है और रबर वाला टाइप का फील होता है ऊपर। बेसिकली लेदर फिनिश यहाँ पर आपको मिलता है। और नीचे की अगर मैं बात करूँ, यानी बैक साइड की अगर बात करूँ, तो यहाँ पर आपको रबर फिनिश मिलती है जो कि काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है। लेकिन जहाँ पर मैं नोटिस कर पा रहा हूँ यहाँ पर फिंगरप्रिंट्स जो हैं वो ईजिली आ जा रहे हैं और ये जल्दी निकलने वाला नहीं है। हो सकता है कि आपको अब यहाँ पे कैमरा पर ना देखने मिले, बट जो नीचे का पोर्शन है यहाँ पर इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा फिंगरप्रिंट्स आ रहे हैं। इसी के साथ यहाँ पर इसके ऊपर भी मैं नोटिस कर पा रहा हूँ कि अगर आप सपोजली यहाँ नेल से अगर ऐसा स्क्रैच कर देते हो तो वो इसके ऊपर बन जाता है, तो वो भी अगर आप गौर से देखो तो वो नोटिस होता है। बट अगेन अगर देखा जाए तो अगर आप ज़्यादा दूर से देखते हो तो उतनी चीज़ें जो है वो यहाँ पर विजिबल नहीं होती हैं और ओवरऑल दिखने में काफ़ी बढ़िया लगता है। लेकिन यस, कुछ खामियां यहाँ पर है, जैसे कि यहाँ पर पीछे फिंगरप्रिंट आ जा रही है और मैं लिटरली देख पा रहा हूँ मेरे सारे फिंगरप्रिंट्स यहाँ पर नीचे हैं और ऊपर यहाँ पर हल्का हल्का सा मुझे स्क्रैचेस देखने मिल रहे हैं। बट अगेन ओवरऑल काफ़ी बढ़िया है, लेकिन ये दो चीज़ें जो देखने मिली है वो मैं आपको बता रहा हूँ। ओके, बात करते हैं यहाँ पर हम फिनिश की। तो काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर इसकी फिनिशिंग करी गई है और काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर ये जो केस है ये फिट हो चुका है एंड ओवरऑल जो लैपटॉप है वो दिखने में काफ़ी बढ़िया लग रहा है। तो यहाँ पर जिस मकसद से मैंने इसको लगाया है प्रोटेक्शन के लिए, वो यहाँ पर डेफिनेटली कंप्लीट हो जाएगा, because यहाँ पर कहीं पर भी स्क्रैचेस और डेंट्स आने के जल्दी चांसेस नहीं देखने मिल रहे हैं फिलहाल मुझे। ओके, तो ओवरऑल केस मुझे काफ़ी बढ़िया लगा है। कुछ जो इश्यूज थे वो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए हैं। और एक चीज़ यहाँ पर मैं नोटिस कर पा रहा हूँ कि यहाँ पर इस केस लगाने के बाद ये जो मेरा स्क्रीन है थोड़ा सा हैवी हो चुका है। तो पहले अगर मैं इतना अगर लैपटॉप छोड़ देता था तो मेरा लैपटॉप का जो स्क्रीन है वो इतने पर ही रुका रहता था, लेकिन अगर मैं छोड़ता हूँ अभी तो ये अभी ये बंद हो जा रहा है, because अभी ये जो डिस्प्ले है इसके ऊपर लोड बढ़ चुका है। कुछ केसेस में मैंने ऐसा ही पढ़ा कि यहाँ पर जो है अगर आप केस वगैरह लगाते हो तो हिंजेस पर भी इफेक्ट आता है, बट मेरे हिसाब से यहाँ पर मेरे लिए इसकी प्रोटेक्शन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हिंजेस पे उतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं आएगा मेरे हिसाब से, क्योंकि मैं मोस्टली लैपटॉप को ओपन ही रखता हूँ, क्लोज करने के टाइम पे हो सकता आए, बट अगेन काफ़ी बढ़िया है। ओके, इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी मिलती हैं, जैसे कि यहाँ पर हमें ये छोटे छोटे प्लग मिल जाते हैं जिसको हम यहाँ पर टाइप सी पोर्ट और यहाँ पर जो हेडफोन जैक है इसमें लगा सकते हैं। इसको दिखाने की जरूरत नहीं है, काफ़ी कॉमन है और बहुत कम लोग यूज़ करने वाले हैं, because मैं सारे पोर्ट्स यूज़ करता हूँ। इसके अलावा यहाँ पर हमें दो कीबोर्ड कवर मिल जाते हैं, दो कीबोर्ड कवर दिए गए हैं एंड मैं इसे यूज़ करने वाला हूँ लिटरली, क्योंकि इसके पीछे रीज़न ये है कि यार मैं ऑलरेडी अपने इस कीबोर्ड पर 2-3 बार पानी और कॉफ़ी गिरा चुका हूँ, बट लकीली मेरा लैपटॉप बचा है अभी तक, तो और भी मैं रिस्क नहीं लेने वाला हूँ। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो ये दो मिलते हैं, तो अच्छी बात है, फिलहाल <laughs> एक ही कीबोर्ड है इसके अंदर। तो जस्ट आपको इसके ऊपर रख देना है और ईजिली यहाँ पर ये जो है फिट हो जाता है। एंड डेफिनेटली यहाँ पर जो आपको साउंड और जो इफेक्ट मिलता था नॉर्मल क्लिक करने पर, जो टेक्टाइल साउंड आपको मिलता था, जो टेक्टाइल इफेक्ट मिलता था, वो नहीं मिलेगा। बट येस, आपको अगर सिक्योर रहना है तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर जो है कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। I think मैं ये कॉम्प्रोमाइज़ कर सकता हूँ because मुझे टाइपिंग वगैरह ज़्यादा करनी नहीं होती, मोस्टली मेरा जो काम है वो टच पैड पर होता है। इसके अलावा मुझे टच पैड का भी एक screen guard, touch pad guard मिला है, बेसिकली प्लास्टिक का है। ये मैं नहीं यूज़ करने वाला हूँ because अगर मैं इस पर रख कर अभी अगर मैं फिंगर मूव कर रहा हूँ तो ये बहुत ही प्लास्टिक और बहुत ही स्लिपरी सा फील हो रहा है। डेफिनेटली मैं इसे यूज़ नहीं करने वाला हूँ। टच पैड मैं नॉर्मल रखूँगा और मैं भी आपको रिकमेंड करूँगा अगर आप ज़्यादा टाइपिंग करते हो तो आप इसे भी नहीं यूज़ कर सकते हो तो भी चलेगा, because ये डेफिनेटली जो टाइपिंग का इफेक्ट है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कम कर देता है। मतलब टाइपिंग तो हो जाएगी बट आपको जो फील आता है बटन प्रेस करने का, स्पेशली मैकबुक में काफ़ी बढ़िया और काफ़ी स्मूथ आपको प्रेसिंग मिलता है, वो चीज़ यहाँ पर आप मिस आउट कर देंगे। बट मेरे लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, that's why मैं ये प्रेफर करूँगा यूज़ करना। ओके गाइस, तो ये है सारी चीज़ें जो कि आपको बॉक्स के अंदर मिलती हैं, सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। ओवरऑल लुक एंड डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया है एंड ड्यूरेबल भी मुझे लग रहा है, तो ऐसा नहीं है कि आप लैपटॉप फेंक दोगे तो भी कुछ नहीं होगा। बट येस, थोड़े मोड़े जो चीज़ें हैं, स्क्रैच वगैरह लगने का डर होता है थोड़ा बहुत, यहाँ पर जो इशू हो सकता है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर अब इसकी वजह से बची रहेंगी। एंड ओवरऑल मेरे हिसाब से 1200 रुपये प्राइस में काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट निकल कर आता है। तो येस, अगर आप इसे बाय करने की प्लानिंग कर रहे हैं तो आप बाय कर सकते हैं। Buying Link मैंने आपको जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है। बाय the way, आप मुझे बताइए कि आपको ये जो केस है वो कैसा लगा। इसके और डिफरेंट कलर ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं और इसके अलावा कुछ और भी केसेस हैं जो कि मैंने चूज करे थे, मैं उनकी भी लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। I hope video पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।